Namaskar doston, अगर किसी को कब्जियत की समस्या हो जाए, Constipation की प्रॉब्लम हो जाए, तो वो जल्दी ठीक नहीं होती। वो लग्जेटिव ले लेते हैं, कोई ना कोई पेट साफ़ करने की दवा ले लेते हैं, रात में खा लेते हैं, जिससे उनका पेट साफ़ तो हो जाता है, लेकिन Constipation की प्रॉब्लम बनी रहती है। और इस प्रॉब्लम के लिए आपने एक होम्योपैथिक दवा के बारे में ज़रूर सुना होगा। उस दवा का नाम है Nux Vomica. लेकिन उसे लेने का तरीका और सही तरीके से लेने का तरीका सबको नहीं पता है। तो आज मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कि Nux Vomica अगर आपको Constipation की समस्या है तो कैसे आप यूज़ करें जिससे आपका Constipation में तुरंत आराम लगे, पेट सुबह साफ भी हो जाए और लगातार यूज़ करने के बाद, कुछ समय तक यूज़ करने के बाद आपकी Constipation की प्रॉब्लम हमेशा के लिए ठीक हो जाए। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। मैं ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। मेरा email ID kirtivikramsinghparihar@gmail.com है, वहाँ पर जाके आप मेल कर सकते हैं। कोई भी समस्या हो तो आप पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। इसके अलावा मैं किसी को भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट नहीं देता हूं, कोई भी ऑनलाइन प्रिस्क्रिप्शन सिस्टम नहीं है और ना ही मैं किसी को मेडिसिन भेजता हूं। तो चलिए टॉपिक की तरफ चलते हैं। और अगर आपको Constipation की प्रॉब्लम है और बहुत दिनों से कब्जियत की समस्या है, जब आप मल त्यागने जाते हैं तो या तो मल बहुत ज़्यादा हार्ड होता है या तो एक बार में पेट साफ नहीं होता है, आपको अच्छा नहीं लगता। और जब सुबह अच्छे से पेट साफ नहीं होता है तो फिर दिन भर बहुत ख़राब लगता है। अगर आपको Constipation की प्रॉब्लम है तो उसके कारण आपको gas, acidity की समस्या और अपच की समस्या हो सकती है और उसके कारण आपको एंजाइटी, स्ट्रेस की भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो Constipation को ठीक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और बड़े बुज़ुर्ग ये बोलते हैं कि पेट अगर सही है और कब्जियत आपको नहीं है तो आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे, और पेट अगर ख़राब है और कब्जियत आपको है तो आपको बीमारियां होती रहेंगी। तो Constipation से ठीक होने के लिए आपको एक Homeopathic Medicine का उपयोग करना चाहिए और उस दवा का नाम है Nux Vomica। Nux Vomica homeopathy में Constipation की सबसे बेस्ट और effective medicine है। Nux Vomica के प्रमुख लक्षण यही है कि जब आप मल त्यागने जाते हैं तो आपका पेट एक बार में साफ नहीं होता। कभी बहुत ज़्यादा मल हार्ड होता है, कभी सेमी सॉलिड होता है, कभी काफ़ी लिक्विड होता है और ये समस्या आपको बनी रहती है। एक जैसा आपका पेट नहीं रहता, अपच हमेशा बनी रहती है और Constipation की समस्या हमेशा बनी रहती है, गैस की समस्या बनी रहती है, पेट फूला रहता है और भूख नहीं लगती। Constipation की अगर आपको समस्या है तो Nux Vomica लेने से मोस्टली आपका पैरास्टेटिक मूवमेंट, मतलब वो मूवमेंट जो आपकी लार्ज इंटेस्टाइन मतलब बड़ी आंत में होता है और ये जिग जैग मूवमेंट है, इसी मूवमेंट से आपका मल, मान लीजिए जो लार्ज इंटेस्टाइन में मल है वो पूरी तरीके से जाके एनस तक, गुदा द्वार तक जाता है और फिर आपको मोशन होता है, फिर इच्छा होती है। अगर ये मूवमेंट सही ना हो तो Constipation की प्रॉब्लम हो जाती है और फिर ज़्यादा वाटर जो है वो एब्जॉर्प्शन से जो है वो स्टूल हार्ड होने लगता है, या ये मूवमेंट इरेगुलर हो तब भी ये प्रॉब्लम होती है। Nux Vomica लेने से ये मूवमेंट रेगुलर होता है और सही होता है, जिससे आपके Constipation की प्रॉब्लम ठीक होती है, हमेशा के लिए ठीक होती है। तो Constipation की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको पैरास्टेटिक मूवमेंट को ठीक करना होगा और इसके लिए Nux Vomica बहुत ही effective medicine है। इसके अलावा भी एक और मेडिसिन इफेक्टिव है, ज़रूर अगर आपको पता हो तो मैसेज सेक्शन में ज़रूर मैसेज करिएगा, उस मेडिसिन का नाम ज़रूर मैसेज करिएगा। Nux Vomica के साथ कौन-कौन सी मेडिसिन आपने कभी यूज़ की है Constipation के लिए या नहीं की है, ये भी आप मैसेज करिएगा। Nux Vomica को आपको कैसे लेना है? Nux Vomica आप लगभग दो बूंद लीजिए रात में एक बार। जैसे ही रात होती है, आठ बजते हैं, खाना खाने के लगभग आधे घंटे बाद या आधे घंटे पहले भी ले सकते हैं। दो बूंद आप डायरेक्टली टंग में पिए, आधे घंटे बाद लेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और फिर उसी समय आप लगभग एक से डेढ़ गिलास गुनगुना पानी ज़रूर पीजिए। जब आप सुबह उठते हैं फिर आप Nux Vomica 30 दो बूंद पीजिए और एक से डेढ़ गिलास गुनगुना पानी ज़रूर पीजिए। ऐसा आप लगभग सात दिन तक करिए, आप देखेंगे कि पेट साफ होने लगेगा, एसिडिटी की प्रॉब्लम ठीक होने लगेगी, Constipation की प्रॉब्लम ठीक होने लगेगी और आपको अच्छा लगने लगेगा। जब आपको अच्छा लगने लगे तो फिर आप ये मेडिसिन पंद्रह दिन से लेकर दो महीने तक यूज़ करें, जब तक आपके Constipation की प्रॉब्लम ठीक ना हो जाए। और मुझे पूरा यकीन है कि आपकी Constipation की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। ये मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव है और अच्छे रिजल्ट देती है। और आपने अगर कभी Nux Vomica यूज़ की है, गैस, एसिडिटी, Constipation और Nux Vomica पाइल्स के लिए भी effective medicine है। अगर आपको Constipation लंबे समय तक होता है तो फिर आपको पाइल्स की समस्या हो जाती है और पेट साफ ना हो और साथ में पाइल्स हो तो Nux Vomica बहुत ही effective medicine है। तो आपने कभी Nux Vomica यूज़ की है तो किस कारण, किस प्रॉब्लम के लिए आपने ये मेडिसिन यूज़ की है, किसी को दी है, उसके कैसे रिजल्ट्स मिले हैं, ज़रूर मैसेज सेक्शन में मैसेज करिएगा। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर से दबाएं। मैं ऐसे वीडियोस लाता रहता हूँ। मेरा email ID kirtivikramsinghparihar@gmail.com है, वहाँ पर आप मेल कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much. Bye.